मेरे YouTube channel Astro Naresh पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और यदि ये कंटेंट आपको अच्छा लगे तो इसे शेयर ज़रूर करिएगा। बात हो रही है फरवरी महीने के राशिफल की और आज बात करेंगे Dhanu rashi की। Dhanu rashi के जातकों के लिए जनवरी का महीना काफ़ी राहत वाला रहा है, क्योंकि शनि का जो गोचर है वो जो चल रहा था वो साढ़े साती वो ख़त्म हो गई है और अब मानसिक तौर पर निश्चित तौर पर बहुत रिलीफ महसूस कर रहे होंगे शनि, ये जो Dhanu rashi के जातक, क्योंकि शनि का जो गोचर था वो मानसिक रिलीफ जो है वो मानसिक तनाव देने वाला था, अब वो तनाव नहीं रहेगा और अब ये गोचर शुभ हो गया है, क्योंकि शनि अब तीसरे भाव से गोचर कर रहे हैं। पाप ग्रहों का गोचर तीसरे भाव से शुभ होता है। फरवरी महीने के राशिफल का आ, की बात करने से पहले सबसे पहले बताएंगे कि फरवरी महीने में आपके लिए ग्रहों की स्थिति क्या रहेगी। पहली फरवरी के दिन बुध जो है वो आपके लगन से गोचर कर रहे हैं। ये सात फरवरी को जो है वो ट्रांजिट कर जाएंगे आगे दूसरे भाव में। दूसरे भाव में बुध का गोचर अच्छा नहीं होता, निश्चित तौर पर आपको जो है वो तीसरे आ, सातवें और दसवें भाव के अच्छे फल नहीं करेंगे आ, सात फरवरी के बाद, लेकिन उससे पहले ये फल अच्छे रहेंगे। आ, शनि का गोचर हो रहा है तीसरे भाव में, शुक्र का गोचर हो रहा है तीसरे भाव में, ये दोनों का गोचर आपके लिए काफ़ी अच्छा है। सूर्य दूसरे भाव से गोचर कर रहे हैं, सूर्य तेरह फरवरी को आगे चले जाएंगे। तीसरे भाव में शुक्र सूर्य का गोचर अच्छा हो जाएगा, हालांकि दूसरे भाव में सूर्य का गोचर अच्छा नहीं होता। गुरु चौथे भाव में गोचर कर रहे हैं, चौथे का गोचर गुरु का अच्छा नहीं है। राहु जो है वो पंचम में गोचर कर रहे हैं, पंचम के राहु का गोचर अच्छा नहीं होता। चंद्रमा और मंगल छठे भाव से गोचर कर रहे हैं, ये गोचर शुभ है। मंगल जो है वो पाप ग्रह है और वो यहाँ पर अच्छा फल करते हैं। चंद्रमा चूंकि दो दिन बाद ही राशि बदल जाएंगे इसलिए इसकी ज़्यादा अहमियत नहीं रहेगी। केतु ग्यारहवें भाव में है, केतु का ग्यारहवें भाव का गोचर अच्छा होता है। केतु चूंकि शुक्र की राशि में है तो निश्चित तौर पर आय में वृद्धि करेंगे, क्योंकि उसी स्थान के स्वामी शुक्र बनते हैं। तो ये इस तरह की ग्रहों की स्थिति है आपकी कुंडली में पहली फरवरी के दिन। अब बात करेंगे कि कर्म की स्थिति क्या रहेगी और आय की स्थिति क्या रहेगी। अब चूंकि गुरु का गोचर अच्छा नहीं है तो गुरु लगन के और चौथे भाव के अच्छे फल निश्चित तौर पर नहीं करेंगे, लेकिन गुरु की दृष्टि हमेशा शुभ रहती है। गुरु की एक दृष्टि पड़ रही है दसवें भाव के ऊपर, यानी कि कर्म स्थान के ऊपर, और कर्म को वो निश्चित तौर पर अच्छा रखेंगे। आपको आ, काफ़ी जो है वो कंफर्टेबल फील होगा अपने कार्यस्थल पर। यदि आप कारोबार करते हैं तो वहाँ पर भी हो सकता है कि आपको उसके अच्छे फल मिलें, आपके एफर्ट्स जो हैं वो एग्जीक्यूट होंगे और आपको उसका बेटर रिजल्ट्स मिलेगा। यदि आप जॉब में भी हैं तो आपका डोमिनेंस वहाँ पर बढ़ सकता है, क्योंकि गुरु ज्ञान में वृद्धि करते हैं और जब ज्ञान आपका आपके वर्क प्लेस के ऊपर नजर आता है, रिफ्लेक्ट करता है, तो आपकी रिस्पेक्ट होती है और आपको निश्चित तौर पर अच्छी पोजीशन भी मिलती है। तो आप कंफर्टेबल पोजीशन में रह सकते हैं वर्क प्लेस के ऊपर। शुक्र चूंकि आपकी कुंडली में ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, छठे के भी स्वामी हैं। छठा भाव क्या होता है? छठा भाव यदि हम राशि से देखते हैं तो रोग ऋण शत्रु का भाव होता है, लेकिन यदि हम उसको दसवें भाव से देखते हैं तो वो कर्म का भाग्य बन जाता है। तो निश्चित तौर पर क्योंकि केतु का गोचर शुभ है आपके लिए, तो वो शुक्र के फल करेंगे और शुक्र आपके लिए आय स्थान के मालिक हैं और कर्म के भाग्य भी हैं, तो निश्चित तौर पर आपकी आय में भी वृद्धि होगी। भले ही आपका बिजनेस है, भले ही आप जॉब कर रहे हैं, भले ही आप कोई फ्रीलांस काम कर रहे हैं, भले ही आप कोई थर्ड दूसरा ऑक्यूपेशन कर रहे हैं, जॉब के अलावा भी कोई काम कर रहे हैं, तो वहाँ पर निश्चित तौर पर आपको फायदा हो सकता है। ये स्थिति आपके लिए रहेगी कर्म और आय के लिहाज से February के महीने में मिथुन राशि के जातकों के लिए। अब बात करेंगे आपके स्वास्थ्य की। यहाँ पर मुझे थोड़ा सा कंसर्न नजर आता है क्योंकि यहाँ पर छठे के स्वामी भले ही शुक्र हैं और शुक्र का गोचर भी शुभ है, लेकिन चूंकि राहु जो है वो लगन को देख रहे हैं, केंद्र चंद्रमा को देख रहे हैं, तो थोड़ा सा वो आपको मानसिक तौर पर परेशान कर सकते हैं। हो सकता है कि आप ऐसी चीज़ों के लिए थोड़े से परेशान हो जाएं जिनका बहुत ज़्यादा आपसे संबंध नहीं है। किसी तीसरे व्यक्ति की परेशानी आप अपने सिर पे ले लें, ये चीज़ मत करिएगा। किसी किसी व्यक्ति को टेंशन में देखकर या किसी को तनाव में देखकर, किसी की परेशानी देखकर अपने ऊपर उसको हावी मत होने दीजिए। यहाँ पर आपको मानसिक परेशानी हो सकती है। ओवर थिंकिंग की समस्या आपके साथ अभी भी है और ये अक्टूबर तक बनी रह सकती है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ेगी। मंगल छठे भाव में है। आ, मंगल का छठे भाव में होने का मतलब यह है कि आपको थोड़ा सा डाइजेशन में इशू हो सकता है, क्योंकि मंगल जो है वो फायरी प्लेनेट है और सूर्य आपकी कुंडली में दूसरे भाव से गोचर कर रहे हैं, वो ईटिंग हैबिट्स का भाव है। जब ऐसी स्थिति आती है कि ईटिंग हैबिट्स के भाव के ऊपर पाप ग्रहों का प्रभाव होता है या पाप ग्रह उसको देख रहे होते हैं, तो आपकी खाने पीने की आदतें कुछ इस तरह की हो जाती हैं या उस दौरान आप कुछ ऐसा खा लेते हैं जिससे आपका स्टमक डिस्टर्ब हो जाता है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा लेकर आपको अलर्ट रहना पड़ेगा। खासतौर पर जो लोग अल्कोहल लेते हैं या जो लोग बाहर का खाते हैं, कुछ काफ़ी लोग हैं जो आज टिफ़िन के ऊपर डिपेंडेंट हैं बाहर के, काफ़ी लोग हैं जो घर से बाहर रहकर काम करते हैं, उनको ख़ास तौर पर ये ध्यान रखना पड़ेगा कि बाहर यदि आप जोमेटो स्विगी ऑर्डर कर रहे हैं तो कोई ऐसी डिश ना आ जाए कहीं से जो आपके पेट को डिस्टर्ब कर दे। वो थोड़ा सा आपको सावधानीपूर्वक रहना पड़ेगा खाने पीने के मामले में लेकर, यहाँ पर डिस्टर्बेंस हो सकती है। आगे बात करेंगे रिलेशनशिप की। रिलेशनशिप के स्वामी जो हैं वो बुध हैं आपकी कुंडली में सप्तम भाव के, और सप्तम भाव के ऊपर किसी भी पाप ग्रह की दृष्टि नहीं पड़ रही है, सिर्फ केतु उसको देख रहे हैं। लेकिन चूंकि गुरु केंद्र में है, बुध केंद्र में है, शुभ ग्रहों का केंद्र में होने के कारण ये स्थिति आपके फेवर में आ गई है। तो पत्नी के साथ या पार्टनर के साथ आपका संबंध अच्छा बना रहेगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आती। लेकिन सिंगल्स के लिए डिस्टर्बेंस नज़र साफ आ रही है। उसका कारण यह है कि पंचम भाव जो है वो राहु से पीड़ित हो गया है। पंचम भाव जो है वो प्रेम का भाव होता है, पंचम भाव से हम संतान भी देखते हैं। गर्भवती जो जो फीमेल्स हैं जिनको जिनको प्रेगनेंसी चल रही है उनको खास तौर पर ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन जो सिंगल्स हैं वहाँ पर हो सकता है कि उनको अपनी उम्मीद के मुताबिक फल ना मिले, या यदि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उन्होंने अपने पार्टनर के साथ कहीं डेट पे जाने का प्लान बना रखा है, कहीं लॉन्ग ड्राइव पे आप जाना पर जाना चाहते हैं, तो हो सकता है कि वहाँ पर कोई ना कोई आपको व्यवधान जो है वो देखने को मिले मिथुन राशि के जातकों को फरवरी महीने में, क्योंकि राहु जो है वो आपका प्लान जो है वो उसको स्पॉइल कर देता है। ये साजिश करता ग्रह है, ये ये सारी साजिश, सारी कॉन्स्पिरेसी राहु से आती है। यदि कुंडली में राहु अच्छा है तो चीज़ें ठीक होती हैं, यदि कुंडली में राहु खराब है तो चीज़ें ठीक नहीं होती। चूँकि ट्रांजिट जो है वो मंगल की राशि में ही हो रहा है, चूँकि पंचम में हो रहा है, तो लिहाजा ये प्रेम संबंध के लिए या आपके हायर एजुकेशन के लिए या आपके प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। आ, सेहत की बात हो गई है, कर्म स्थान की बात हो गई है, आय की बात हो गई है और आपके रिलेशनशिप की भी बात हो गई है। तो ये Dhanurashi के जातकों के लिए फरवरी महीने का राशिफल रहेगा। और आपको ये वीडियो यदि अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर करिए। यदि इसमें आपको कोई कमी लगती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, हम इसमें सुधार करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।